नमस्कार आप देख रहे हैं भारत रफ्तार न्यूज और मैं हूँ आपके साज शहर फुलेश शहर मंगलवार को बरहाना में फोजी जैवी शर्मा के आवास पर भानु पुट ने एक बैठक का योजन किया बैठक को संबोधित करतेवे भारती किसान यूनियन भानु के राष्टिय महासचिव ने कहा कि हम सभी को संगर्ठित रहकर कार्दी करना है जिस किसान कोई काम हो और कोई भी कर्मचारी उस काम की रिश्वत मांगता है तो हमें सूचित करो काम भी प्री में कराएंगे और इस कर्मचारी को उसकी उखाद भी दिखाएंगे नरेश्वती मंडलाद घख्ष ने अपनी संबोधन में सभी को इन अक्टूबर को फैजबाद के इमलिया गाउं कहुचना है और हमारी होने वाली सभा को सफर बनाना है राजेश नारायन शर्मा ने कहा कि सरकार भाजपा की हो या किसी अन्य दल की किसान की यही दशा रहनी है किसान एक जुट रहता ही नहीं है अगर सभी किसान एक जुट हो जाए तो किस माई के लाल में हिम्मत नहीं है कि आख भी मिला पाए सभा को कृष्ण शर्मा सहीत अन्य लोगों ने भी संबोधित किया क्या नाम है अपकी सब्सक्राइब से आप मैं ठागुरू पेमपाल्जिंग चौर राश्य मास अच्छेवू भारती किसान यूनियन का अच्छा आज आपने इक बैठक को संबोधित किया है आज बरहाना में मेरी पंचाइत हुई है और पंचाइत में हमने सरकार से मांग किये जिसके तहत यहां सभी लोगों ने किसानों ने मेरा साथ दिया है हमने मांग किया है कि पहले स्वामी नाथन रिपोर्ट के आधार पर हमको किसानयोग दिये जाए दूसरा हमारे बड़े हुए पिजली के बिल बापिस किये जाए तीसरा एमेसपी की गारंटी गारंटी कहते हैं वह गलत है हमें लिखत में गारंटी की कानून बनाई जाए चोथा है जब विधायक और सांसद आजीवन पैंसन ले सकते हैं तो किसान को साथ वर्सी की आयोग के ऊपर दस अजार रुपे महीने दी जाए तथा जो राज करमचारी है जो साथ वर्सी की उम्र तक देश की सेवा कर रहे हैं उनकी पैंसने जो बंद कर दी कर दी गई है वो चालू की जाए इसी के तहत हमारी अगली पंचायथ तीन अक्टूबर इम जागरतिया वियान चलाऊगा और इनकी नीज अराम कर दूँगा अच्छा जान का सब्द प्रयोग किया जा रहा है किसान नेता का एक बयान आया हमें चाचा जान और भतीजा जान पर हम कुछ नहीं कहते हम ने चाचा जान ने बदीजे हम जानते किसान और मज़ूर क्यों सब्सक्राइब किसान संग्ठन से जुड़े होने के लिए किसान संग्ठन